Hello everyone, this is Amayraa. I am a tarot card reader, numerologist and a Vastu expert. और आज मैं हाजिर हूँ आपके लिए लेकर के आपके अप्रैल मंथ की प्रेडिक्शंस, यानी कि अप्रैल का जो महीना है वो आपके लिए कैसा जाएगा, उसमें क्या कुछ आपके लिए होने वाला है, किन चीज़ों का आपको खास ख्याल रखना चाहिए, उस बारे में आपसे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे हमारी सबसे पहली राशि जो है मेष राशि यानी कि एरीज। तो एरीज, आपका अप्रैल मंथ कैसा जाने वाला है? सबसे पहले तो ये कार्ड देख करके मुझे आपके लिए सच बताऊं तो मुझे लग रहा है दुखी आप हो, लेकिन वो दुख मैं महसूस कर पा रही हूँ क्योंकि ब्रोकन हार्ट का जो है वो कार्ड आया आपके लिए, यानी कि दिख रहा है कि रिसेंटली किसी ना किसी का ब्रेकअप जो है इस महीने में होने के चांसेस पूरे पूरे बन रहे हैं। लेकिन इस ब्रेकअप की वजह से आपको दुख तो ज़रूर होगा, लेकिन ट्रस्ट आपको ये रखना है कि कोई ना कोई नई शुरुआत जो है इस महीने में आपके लिए आ रही है, वो नई बिगनिंग आपके लिए आ रही है, इसलिए इस दिल का टूटना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो यहाँ पे काफ़ी ब्रेकअप नज़र होते हुए मुझे आ रहे हैं, लेकिन साथ में ace of coins and six of cups, यानी कि आपकी पास्ट लाइफ से हो सकता है पुराने टाइम स्कूल टाइम का कोई फ्रेंड, और हो सकता है किसी से आपका ब्रेकअप हो रखा हो, तो मुझे लगता है एक पास्ट लवर का जो है कमबैक अप्रैल के महीने में आपकी लाइफ में हो सकता है। एस ऑफ कॉइन्स आपको ये प्रॉमिस करता है क्योंकि हमारे पास एस ऑफ स्वॉर्ड्स भी है और फाइव ऑफ वॉन्ड्स भी है। तो दो एसेस आपकी रीडिंग में आए हैं एरीज, इसका मतलब है कि हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई नई शुरुआत इस महीने आपकी लाइफ में ज़रूर होगी। एस ऑफ कॉइन्स का जो कार्ड होता है वो बताता है कि करियर के मामले में, जॉब के मामले में, वैसे भी देखिए अप्रैल का जो मंथ होता है काफ़ी सारे लोग प्रमोशंस यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो एरीज आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव साइन है यहाँ पे कि अगर आप प्रमोशन इस महीने में एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो प्रमोशन के चांसेस मुझे यहाँ पे बहुत अमेजिंग नजर आ रहे हैं आपके लिए। दूसरा, जो लोग नई जॉब अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं, अप्रैल का महीना आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा, जॉब मिलने के चांसेस बहुत अच्छे हैं। अगर आपने अभी तक नई जॉब के लिए अप्लाई ही नहीं किया है तो राइट टाइम, आप अभी इसको जो है अपने जॉब एप्लीकेशंस को प्लीज़ डालना शुरू कीजिए, क्योंकि उसके रिजल्ट्स आपके फेवर में जाने के यहाँ पे चांसेस बढ़े हुए हैं। आपके लिए एंजेलिक कार्ड का जो कार्ड आया है वो है हेल्पफुल पीपल, यानी कि अगर आप अपनी लाइफ में इस टाइमिंग पे कुछ अचीव करना चाहते हैं या किसी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं तो you have people around जो आपकी मदद कर सकते हैं, है ना। और एक नहीं है, मुझे लगता है अगर आप हेल्प मांगने के लिए जाओगे तो there are there there is a team, है ना, वो पूरी की पूरी टीम आपकी हेल्प करने के लिए आगे आ सकती है। लेकिन वो कब आएगी? जब आप हेल्प मांगोगे। अगर मन की बात को मन में ही रखोगे, किसी को बताओगे ही नहीं कि आपको तकलीफ क्या है, तो कोई दवा लेकर के कैसे आएगा, है ना। तो अगर आपको किसी की हेल्प चाहिए है तो this is the right time, please ask for it. अगर आप आगे से पूछोगे तो आपको वो हेल्प जो है ज़रूर मिलेगी। फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी है, तो दिख रहा है कि अप्रैल का महीना जो है वो थॉट्स को लेकर के काफ़ी ज़्यादा मुझे लगता है आपको कंफ्यूज करने वाला है। बहुत ही ज़्यादा जो स्ट्रगल है वो मन ही मन में बहुत ज़्यादा चल रही है। बाहर शायद उतनी परेशानी आपको अप्रैल के मंथ में नहीं होगी, लेकिन आपके मन में यानी एक द्वंद्व सा चल रहा है, आपस में एक फाइट चल रही है, उससे आपको निकलना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक तो आप ना मेडिटेशन शुरू कीजिए। मेडिटेशन का नाम सुनते एक तो आधे लोग डर जाते हैं, तो डरने जैसा कुछ नहीं है। सुबह जब आप सो करके उठते हैं उस टाइमिंग पर भी अगर सिर्फ पाँच मिनट आंखें बंद करके बैठ जाओगे, कोशिश करोगे कुछ ना सोचो, और अगर सोचना ही है तो ये सोचो कि आगे का पूरा दिन कैसा जाने वाला है, उस दिन को प्लान कर लो, तो चीज़ें आपके फेवर में जानी शुरू हो जाएंगी। क्योंकि वो एक टाइम ऐसा होता है कि आप किसी भी थॉट्स को अगर 60 सेकेंड से ज़्यादा अपने दिमाग में रख लेते हो तो वो मैनिफेस्ट हो जाता है। तो लाइफ में अगर कोई अच्छी चीज़ चाहिए तो सुबह सुबह उठ करके उसके बारे में सोचना ज़रूर शुरू करो, उसको विजुअलाइज करो, उसको होता हुआ देखो और फिर देखना कि यूनिवर्स कैसे आपके लिए चीज़ें बदलना शुरू करती है। अगर मैं आपकी रोमांटिक लाइफ की बात करूँ तो देखो ब्रोकन हार्ट का कार्ड आया था, तो यानी कि कुछ लोगों का तो ब्रेकअप बिल्कुल निश्चित है, साफ दिखाई दे रहा है कि आपका जो ब्रेकअप है होने वाला है। लेकिन यूनिवर्स साथ में आपको बोल रही है, क्योंकि रोमांस एंजल्स का जो कार्ड है वो है वेरी सून, यानी कि clearly decide what you want so that it can comes to you now. कहीं ना कहीं आप ही कंफ्यूज हैं, आपको ये क्लैरिटी नहीं है कि आपको अपनी रोमांटिक लाइफ में क्या चाहिए है या फिर किस तरीके का पार्टनर चाहिए। तो वो क्लैरिटी जब तक आपको नहीं आएगी तो यूनिवर्स को तो बिल्कुल नहीं जाएगी। अब यूनिवर्स भी क्लियर नहीं है कि आपको देना क्या है, तो यूनिवर्स भी आपकी वजह से ही कंफ्यूज है। तो अपना कंफ्यूजन हटाओ, be clear what you want, वो सोचोगे तो चीज़ हंड्रेड परसेंट आपकी लाइफ में आ जाएगी। यूनिवर्स बोल रही है जिस दिन आप क्लियर होगे कि आपको कैसा पार्टनर चाहिए, समझ लेना वहीं से आपका टाइम शुरू हो जाता है एक अच्छे पार्टनर के आने का। तो ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा एरीज। आप देखिए आपके लिए जो एंजल मैसेज है वो सरेंडर का कार्ड आया है। Whatever you resist in life persist. Ask your angels to help you dissolve all the resistance of your ego, the inner conflict and struggle, the rigid mindsets and habits so that they can flood your life with higher truth and joy. तो आप देख रहे हो किस तरीके से जो एंजल मैसेजेस होते हैं वो आपकी रीडिंग से इतने ज़्यादा रेजोनेट करते हैं। मैंने बताया फाइव ओ वंस का कार्ड है, यानी कि मन में अंतर्द्वंद तो चल रहा है। तो एंजल्स भी बोल रही है कि ये जो फाइट आपके मन में चल रही है ना, आप इसको भगवान के लिए सरेंडर कर दो अपने आप को, कि कोई भी ऐसी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अभी आपको समझ में नहीं आ रहा है उसको छोड़ दो थोड़े टाइम के लिए, और आप देखोगे कि उस प्रॉब्लम का जो है सोल्यूशन खुद ब खुद बहुत ही जल्दी आपके सामने आ जाएगा। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड भी आया एरीज आपके लिए, यानी कि पुराने कोई दोस्त आपकी लाइफ में वापस आने वाले हैं। हो सकता है कुछ स्कूल फ्रेंड्स को, कॉलेज फ्रेंड्स को आप मिस कर सकते हो, थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक you know आप फील करने वाले हो। बट ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो मंथ बहुत अच्छा जाएगा। फाइनेंसेस की बात करें तो amazing opportunities coming, good money is coming, कोई नया प्रोजेक्ट भी आप शुरू कर सकते हो। कम्युनिकेशन का बहुत अमेजिंग कार्ड आया है। हेल्थ के मामले में थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरी है, क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ लोगों के केस में सर्जरी नज़र आती है, तो प्लीज़ एक्स्ट्रा ध्यान रखिए। थोड़ी सी भी तकलीफ होती है डॉक्टर को दिखाइए, बिल्कुल भी लापरवाही आपको यहाँ पे नहीं बरतनी है। दिल के मामले में मैं आपको बता ही चुकी हूँ, आपके दिल का ख्याल आपको खुद रखना है and be clear what you want, right. अंतर्द्वंद खत्म हो जाएगा, सरेंडर कर दीजिए, सरेंडर का कार्ड आपके लिए आया है। और एक अफर्मेशन जो आप सुबह सुबह जरूर बोल सकते हैं, उसको सुबह उठते हैं आपने इक्कीस बार बोलना है, वो है I surrender to the flow of life. Very simple line, I surrender to the flow of life, यानी कि लाइफ में जो भी फ्लो है फाइनली जस्ट सरेंडर it. अपने आप को ना रिजिड नहीं करना चाहिए किसी चीज़ को लेके।
तो Aries, I really wish you luck because amazing energies हैं, इसका सही फायदा उठाइए, नई जॉब अपॉर्चुनिटीज आने वाली हैं, तो I really wish you luck. और अगर आपको हमारी रीडिंग्स पसंद आ रही हैं, आप अपना पर्सनल सेशन हमारे साथ बुक करना चाहते हैं तो नीचे हम हमारी इंस्टा आईडी मेंशन कर रहे हैं, आप इंस्टा पे हमसे कनेक्ट कर सकते हैं और नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। आप उस पर कॉल नहीं कीजिएगा please, just drop a WhatsApp message and हमारी टीम आपसे कनेक्ट करेगी। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।